हेलो my dear students, आज हम आपके इस ऑनलाइन क्लास में आपके हिंदी किताब से चैप्टर एट ek था राजू ek था काजू कविता के बारे में पढ़ने और समझने जा रहे हैं। ये कविता सफदर हाशमी जी के द्वारा लिखी गई है। अलग अलग स्वभाव के व्यक्ति भी एक दूसरे के मित्र हो सकते हैं। प्रस्तुत कविता में दो मित्रों की खरीदारी के माध्यम से इसी तथ्य को इस कविता में दर्शाया गया है। तो चलिए हम कविता को शुरू करते हैं। ek था राजू ek था काजू, दोनों पक्के यार, एक दूजे का थामे बाजू, जा पहुँचे बाजार। इस पंक्ति में कवि जी कह रहे कि ek था राजू और ek था काजू, दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त, यार यानी कि दोस्त थे, और वो एक दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े कहाँ पहुँच गए? बाजार। भीड़ लगी थी धक्कम धक्का, देख के रह गए हक्का बक्का, इधर उधर वह लगे ताकने, यहाँ झांकने वहाँ झांकने। बाजार जब वो पहुँचे तो वहाँ काफ़ी भीड़ लगी थी और काफ़ी धक्का धक्कम हो रहा था। ये सब देख के वे वहाँ हक्का बक्का रह गए और एक दूसरे को ताकने लगे और यहाँ वहाँ झांकने लगे। इधर दुकानें उधर दुकानें, अंदर और बाहर दुकानें, पटरी पर छोटी दुकानें, बिल्डिंग में मोटी दुकानें, सभी जगह पर भरे पड़े थे दिए और पटाखे। फिर उन लोग जब देख यहाँ वहाँ झाँक रहे थे तो देखा इधर दुकानें हैं उधर दुकानें हैं, अंदर भी दुकानें और बाहर भी दुकानें हैं, पटरी पर छोटी दुकानें हैं तो बिल्डिंगों में मोटी दुकानें हैं, सभी जगह पर दिए और पटाखे के दुकान से भरा हुआ है। फुलझड़िया, सूरी हवाइया, गोले और चटाके, साथ ही फुलझड़िया, सूरी हवाइया और गोले और चटाके भी वहाँ बिक रहे थे। राजू ने ली कुछ फुलझड़िया, कुछ दिए कुछ बाती, बोला मुझको रंग बिरंगी बत्ती ही है भाती। राजू ने कुछ फुलझड़िया खरीदा, कुछ दिए खरीदे। उसने कहा कि मुझे रंग बिरंगी बत्ती ही अच्छी लगती है। काजू बोला हम तो भैया लेंगे बम और गोले, इतना शोर मचाएँगे कि तौबा हर कोई बोले। लेकिन काजू बोला कि मैं तो बम और गोले लूँगा और बम और गोले को जलाकर छोड़ूँगा और इतना शोर मचाऊँगा कि लोग को तौबा तौबा करेंगे, ठीक है। दोनों घर को लौटे और दोनों ने खेल चलाए। एक ने बम के गोले छोड़े, एक ने दीप जलाए। अब दोनों घर वापस आए, दोनों घरों को लौट कर आकर एक ने क्या किया, बम का गोला छोड़ना शुरू किया। जो बम खरीदा था, गोला खरीदा था और जो दीपक खरीदा था वो दीप जला रहा था। काजू के बम गोले फटकर मिनट में हो गए खाक, पर राजू का दिया बाती जले देर तक रात। काजू के जो बम गोले थे वो तो फटकर पूरे खाक हो गए, राख मिट्टी में मिल गए, पर राजू ने जो दिया बाती खरीदा था वो तो वो जलाया था और वो काफ़ी रात तक जला था। तो ये थी राजू और काजू का कविता, किस तरह उन्होंने बाज़ार से कुछ खरीदारी की और किस तरह राजू ने समझदारी से दिया खरीदा, लेकिन काजू जो था वो गोले बम खरीदा जो कि जलाकर ही ख़त्म हो गया, खाक में मिट गया। लेकिन राजू का दिया दीपक काफ़ी देरी तक जला और चारों तरफ उजाला बना कर रखा। तो देखिए कविता में से ही हमें क्या शिक्षा मिलती है, जीवन में सदैव उचित निर्णय लेने का प्रयत्न करना चाहिए। ठीक है, हमें अपने जीवन में राजू के जैसा समझदारी के साथ ही सही निर्णय लेने का प्रयत्न करना चाहिए। हमेशा सही निर्णय का ही कोशिश लेने का कोशिश करना चाहिए। ठीक है, तो बच्चों आप लोग अपने घरों में ये कविता को अच्छी तरह से पढ़िएगा तो ये आप लोग को अच्छी तरह से और समझ में आएगा और आप लोग को ये कविता याद भी करना है। ठीक है, और यहाँ जो पेज नंबर फिफ्टी थ्री में शब्दों के अर्थ दिए हैं उसे आप लोग आपके हिंदी कॉपी में लिखिएगा और आपको प्रश्न उत्तर लिख के भेज दिया जाएगा। और यहाँ पर ही कॉम नंबर समान तुक वाले दो शब्दों को लिखिए। दिए गए शब्दों में अनुसार अनुसारिक का प्रयोग करके शुद्ध रूप लिखिए। दिए गए शब्दों के बहुवचन लिखिए। ये आपके होमवर्क है, इसे आपको आपके हिंदी किताब में करके ही मुझे भेजना है। Thank you students.